आज हम बनाएंगे अरबी के पत्तों के पतोड़े। ये besan वाले बना रहे हैं हम, उड़द दाल से भी बनते हैं। उसकी रेसिपी ऑलरेडी अपलोड की हुई है हमने चैनल पर, उसका कार्ड आपको वीडियो के एंड में दे देंगे उड़द दाल से बने पत्तों के पतोड़ों का। अभी हम बेसन से बनाएंगे। इसके लिए हमने अरबी के पत्ते लिए हैं, अच्छे से साफ़ कर लिए हैं, सुखा लिए हैं। उसके बाद जो बची हुई डंडियाँ होती है छोटी छोटी, वो काट ली है। अब बेसन लेना है, एक बाउल में डेढ़ कप बेसन लिया है, उसमें सारे बेसिक मसाले डाल देने हैं, जैसे कि हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, ज़ीरा पाउडर, गरम मसाला और नमक अपने स्वाद के अकॉर्डिंग। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ा इसमें हम पानी डाल देंगे, पानी से इसका थिक सा बैटर लगाना है, बहुत पतला नहीं कीजिएगा, थोड़ा गाढ़ा सा घोल बनाइएगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद एक बार नमक चेक कर लीजिएगा, हमें कम लग रहा था तो हमने थोड़ा सा नमक इसमें और डाला है। साथ में इसमें हींग डाल दीजिएगा, हींग को पानी में घोल कर डालिएगा। हमने थोड़ा सा हींग पानी में घोल दिया था, वो इसमें डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको यदि खटाई पसंद है अरबी के पत्तों में तो आप डाल सकते हैं, हम नहीं डाल रहे क्योंकि अरबी के पत्तों में खटाई बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है। अब इस तरह से पत्ता लेना है हमने। यदि आपका बड़ा वाला बड़े साइज़ का पत्ता तो एक भी काफ़ी है, यदि आपके छोटे या मीडियम साइज़ के पत्ते हैं तो दो लीजिएगा। अभी हमने एक लिया है, इसके ऊपर हम दूसरा भी लगाएंगे। अच्छे से बैटर इसमें फैला देना है इस तरह से। ध्यान से देखिएगा हम कैसे दो पत्तों को इसमें एडजस्ट करेंगे। सिंगल पत्ते से क्या होता है, यदि आपका पत्ता छोटा है और सिंगल पत्ते पे ही आप इसको रोल बनाएंगे तो जब आप स्टीम करेंगे तो वो पिचक सा जाएगा और उसका बिल्कुल अच्छे से रोल नहीं बनेगा। यदि आपके पत्ते छोटे हैं मीडियम साइज़ के तो डबल पत्ते लगाइएगा इस तरह से, ताकि जो आपका जो रोल बनेगा बेसन का वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग सा हो, सॉलिड सा हो, ताकि वो स्टीम होते हुए पिचके नहीं। तो इस तरह से हमने दो पत्तों को एक के ऊपर एक रख के बेसन लगा लेना है और साइडों से इसे ऐसे फोल्ड कर लेना है जैसे आप परांठा फोल्ड नहीं करते, वो चौकोर वाला बच्चों वाला परांठा, वो उस तरह से हमने इसे दोनों तरफ से फोल्ड कर देना है। और उसके ऊपर भी हम थोड़ा बेसन लगाएंगे ताकि ये चिपका रहे, छूटे नहीं। थोड़ा थोड़ा बेसन लगा देंगे इसके ऊपर क्योंकि अभी हमने इसका रोल बनाना है और ताकि स्टीम करते हुए खुले नहीं। बस अब है हमें इसे फोल्ड कर देना है। जब आप इसे फोल्ड करें तो हल्का हाथों से नहीं करना है, थोड़ा टाइट फोल्ड कीजिएगा, इसका रोल ढीला नहीं छोड़ना है क्योंकि स्टीम होते हुए ये फिर पिचक से जाते हैं, गोल नहीं बनते। थोड़ा टाइट करके कस के इसका रोल इस तरह से बांध दीजिएगा। साइडों में थोड़ा थोड़ा बेसन लगा लीजिए। एक और आपको फास्ट फॉरवर्ड करके दिखाते हैं कि दो पत्तों को कैसे आपस में जोड़ना है इस तरह से। इस तरह से बनाकर आप इनको ट्राई कीजिएगा। वैसे इसकी जगह उड़द दाल का मिक्सचर भी लगाया जाता है, उससे तो पत्ते नेक्स्ट लेवल के मतलब बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं उड़द दाल से। जो हमारी जो मम्मी है वो इस तरह से बनाती है उड़द दाल से। उसकी रेसिपी ऑलरेडी अपलोड की हुई है हमने, वहाँ से देख लीजिएगा आप। अब इसे डाल देना है, जो स्टीमर होता है उसमें डाल देना है इस तरह से स्टीम करने के लिए।
और इसे हमने 20 से 25 मिनट तक स्टीम करना है मीडियम फ्लेम पर। और 25 मिनट के बाद अच्छे से स्टीम हो जाएंगे ताकि इसका बेसन पक जाए। 25 से 30 मिनट लगेंगे आपको अच्छे से स्टीम करने में इसे मीडियम फ्लेम पर। तो स्टीम हो चुके हैं, इसे निकाल देते हैं। निकाल कर इसके पीसेस हम कट करेंगे। इसके इजीली पीसेस कट हो जाएंगे यदि ये बिल्कुल अच्छे से पके हैं तो। तो चलिए इसके पीसेस कट कर लेते हैं। और आप चाहें तो इन्हें काटने के बाद अलग से पैन में सरसों के तेल के साथ या फिर घी के साथ फ्राई कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छे लगते हैं। मतलब एक पकौड़ों वाला टेस्ट आ जाता है इसमें। लेकिन हम उस तरह से इसे नहीं कर रहे हैं, हम इसे अलग तरीके से सर्व करेंगे। हमने क्या करना है, हम इसे बीच से काट लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे घी, ऊपर से घी डालेंगे हम। और घी डालने के बाद हम पाँच मिनट वेट करेंगे। घी अंदर तक बेसन और पत्तों के अंदर तक अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा, फिर हम इसे खाएंगे। उससे ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं जब इसमें अंदर तक घी अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है। हम इसे फ्राई नहीं कर रहे क्योंकि हमें इसी तरह से पसंद है। जैसा आप देख रहे हैं ना, हमने घी इसके ऊपर लगा लिया। अब अच्छे से घी को अंदर तक एब्जॉर्ब होने देना है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं ये रोटी के साथ। आप इसे इस तरह से बनाकर ट्राई कीजिएगा। और यदि आपको उड़द दाल के पतोड़े देखने हैं तो वीडियो के एंड में कार्ड दे दिया है, आप यहाँ पर क्लिक कीजिए। उड़द दाल से बने पतोड़ों का बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं वो भी आप। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। बहुत ही जल्दी मिलते हैं एक और न्यू वीडियो के साथ। तब तक अपना ध्यान रखें। Take care, bye.